नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 18 जून दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान-जोधपुर-बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। दिल्ली से अहमदाबाद रूट पर प्रस्तावित बुलेट ट्रेन के लिए सर्वेक्षण के कार्य में अब तेजी आने वाली है। इस कार्य को करने वाली एजेंसी अब हेलीकॉप्टर से सर्वेक्षण की तैयारी है और संभावना है कि इसी महीने में इसकी शुरुआत हो सकती है। National high speed rail corporation limited ने यह सर्वे का कार्य राइटर्स जियोकनो को सौंपा है। इसके तहत पिलर फिक्सिंग, प्रस्तावित संरक्षण के साथ प्रारंभिक भूमि अधिग्रहण योजना, भूवैज्ञानिक अध्ययन, जल विज्ञान अध्ययन, क्षैतिज और लंबवत नियंत्रण संदर्भ नेटवर्क का सर्वेक्षण का कार्य चल रहा है। राजस्थान के राज्य पक्षी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड गोडावन की सुरक्षा के लिए पिछले लंबे समय से आधा अधूरा स्टाफ ही तैनात है। डेजर्ट नेशनल पार्क में वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए स्वीकृत वन रक्षक पदों में से करीब 50% स्टाफ ही कार्यरत है। विश्व के अति संकटग्रस्त पक्षी गोडावन सहित कई दुर्लभ वन्य जीवों की आश्रयस्थली डेजर्ट नेशनल पार्क लगभग तीन हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में बाड़मेर एवं जैसलमेर जिले में फैला है, जिसकी सुरक्षा आधी अधूरी है। देश में सबसे पहले मनोरंजन कर में छूट देने वाले राजस्थान सरकार के खिलाफ सिनेमा मालिक भड़के हुए हैं। लॉकडाउन में चार सौ छप्पन दिन से बंद पड़े सिनेमा उद्योग को अब तक करीब तीस हजार करोड़ रुपए के टर्नओवर का नुकसान हो चुका है। ऐसे में अब कोरोना के निचले पायदान पर चले जाने के बावजूद इसी उद्योग से सीएम की बेरुखी क्यों? सिनेमा मालिक सीएम से अब शीघ्र ही पर्यटन की तरह मनोरंजन को भी अनलॉक करने की डिमांड कर रहे हैं। राजस्थान में कोरोना संक्रमण की रफ्तार कम पड़ने के मद्देनजर राज्य सरकार ने भले ही समस्त पर्यटन स्थलों, कला एवं संस्कृति से जुड़े स्मारकों को खोलने पर लगी पाबंदियों पर छूट दे दी हो, लेकिन पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग के अधीन मंडोर व उमेद उद्यान में स्थित राजकीय संग्रहालय दर्शकों के लिए फिलहाल बंद ही है। इसका प्रमुख कारण अलग-अलग सरकारी विभागों के बीच आपसी समन्वय व स्पष्ट गाइडलाइन का अभाव होना है। प्रदेश में सरकार चाहे किसी भी दल की रही हो, लेकिन कार्यकर्ताओं को समय पर सम्मान नहीं मिल पा रहा है। प्रदेश में कोरोना काल में एक साल से जारी सियासी संक्रमण के बीच अब कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के साथ कई विधायकों की ओर से भी कमेटियों के गठन की मांग उठाई जाने लगी है। कोरोना की दूसरी लहर के बाद सरकार ने सोमवार से नगर निकायों की सूची अनलॉक करना तो शुरू कर दिया, लेकिन अभी भी राज्य स्तरीय बोर्ड आयोग के साथ जिला स्तरीय कमेटी खाली है। बांसवाड़ा शहर की त्रिपुरा कॉलोनी में पुलिसकर्मी के सूने मकान को चोरों ने अपना निशाना बनाया। पीड़ित हेड कांस्टेबल हरेंद्र सिंह लोहारिया थाने में कार्यरत है। अपनी रिपोर्ट में हरेंद्र सिंह ने बताया कि 9 जून को वो पत्नी और बच्चों के साथ ससुराल गए थे। 14 जून को जब घर लौटे तो मुख्य दरवाजे का ताला टूटा हुआ था। भीतर जाकर देखा तो अलमारी में रखे चांदी के जेवर, बीस हजार कैश और ससुर जी की मौत से एक दिन पहले उनकी दी हुई सौ रुपए के नोट और दस्तावेज, पत्नी के जेवरात और बच्चों के गुल्लक से रुपए निकाल लिए गए थे।
पश्चिमी राजस्थान में मौजूद तेल और गैस के भंडारों की खोज का काम और तेज किया जाएगा। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम ऑयल इंडिया को राजस्थान सरकार ने पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर, जैसलमेर और जोधपुर क्षेत्र में पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की खोज के लिए लाइसेंस दिया है। करीब तीन हज़ार तीन सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस की खोज का काम किया जाएगा। शारीरिक प्रशिक्षक अनुदेशक ग्रेड तृतीय भर्ती परीक्षा 2018 में चयनित अभ्यर्थियों के डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट को रिशफल करने के बाद बीकानेर जिले को 19 शारीरिक शिक्षक मिले हैं। इन शारीरिक शिक्षकों की स्कूलों में पोस्टिंग के लिए 21 जून को डीईओ माध्यमिक कार्यालय में काउंसलिंग होगी। डीईओ माध्यमिक में गुरुवार को काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। जोधपुर एम्स में भर्ती आसाराम की तबीयत सुधरने के बजाय बिगड़ती जा रही है। यूरिन इन्फेक्शन बढ़ने के साथ अब उसके ऑक्सीजन लेवल में उतार चढ़ाव आ रहा है। यूरिन पास होने में दिक्कत आ रही है, साथ ही वो काफी कमजोर महसूस कर रहा है। वहीं एम्स परिसर के बाहर अलग-अलग समूह में उनके समर्थक एकत्र होना शुरू हो गए हैं। वे आसाराम के शीघ्र स्वस्थ होने की दुआ कर रहे हैं। बीकानेर में सिंगल डिजिट में पहुंच चुका कोरोना एक बार फिर डबल डिजिट में आ गया है। शुक्रवार सुबह की रिपोर्ट में बीकानेर में 10 पॉजिटिव केस आए हैं। शुक्रवार को 8 ही पॉजिटिव आए थे। शुक्रवार को भी शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में समान रूप से पॉजिटिव आए हैं। बीकानेर में एक्टिव केस की संख्या 200 से कम हो चुकी है। ऐसे में बढ़ते हुए आंकड़े चिंता बढ़ा रहे हैं। जोधपुर के आसपास ग्रामीण क्षेत्र में जहां प्री मानसून की बरसात हुई, वहां के किसानों ने बुआई की तैयारी कर ली है। रोडवेज बसों का संचालन शुरू होने पर काफी तादाद में किसान गांव से जोधपुर पहुंच रहे हैं। यहां आकर उन्होंने बीजों की खरीदारी की। इस दौरान पावटा स्थित खाद्य बीज की दुकानों और काजरी में काफी भीड़ नजर आई। किसान कृषि विश्वविद्यालय से भी बीज लेने पहुंचे। बीकानेर जिले के धीरेरा गांव में 33 केवी विद्युत सबस्टेशन पर लगा ट्रांसफार्मर बुधवार रात को अचानक जलने से दो दर्जन से अधिक गांव में बिजली गुल हो गई। बिजली के अभाव में इन गांव में जलापूर्ति ठप होने से जल संकट गहरा गया। गौरतलब है कि धीरेरा गांव में 33 केवी विद्युत सबस्टेशन पर लगा पावर ट्रांसफार्मर बुधवार रात करीब सवा बारह बजे अचानक जल गया। जोधपुर पाली एक्सप्रेसवे प्रबंधन की ओर से प्रतिदिन चलाए जा रहे सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा अभियान की कड़ी में स्थानीय गाजनगढ़ टोल प्लाजा पर सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान आयोजित कर वाहन चालकों को हेलमेट, सीट बेल्ट लगाने की सलाह दी गई। साथ ही पैम्पलेट के माध्यम से यातायात के नियमों की जानकारी दी गई। बीकानेर शहर को हरा भरा बनाने और मानसून को मद्देनजर रखते हुए शहर में तीस हजार पौधे लगाए जाएंगे। ये पौधे शहर की सड़कों के किनारे लगेंगे। नगर निगम और नगर विकास की ओर से सघन पौधारोपण किया जाएगा। गुरुवार को जिला कलेक्टर नमित मेहता की अध्यक्षता में हुई बैठक में संबंधित विभागों के अधिकारियों को पौधारोपण अभियान को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए।
बाड़मेर जिले के करीब तीस हजार डिफॉल्टर किसानों को दो साल बाद सहकारी समितियों से कर्ज मिलेगा। सहकारिता विभाग के आदेश पर बाड़मेर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक ने प्रक्रिया शुरू कर दी है। जिले में खरीफ सीजन में छह करोड़ पच्चीस लाख रुपए का फसली ऋण बांटने का लक्ष्य दिया गया है। अब तक करीब पाँच करोड़ सत्तर लाख रुपए का कर्ज वितरित हो चुका है। इस बार इकतीस जुलाई तक ऋण वितरित किया जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।